आज हम एके मात्रा सिखेंगे ठीक है छोथी एके मात्रा एके मात्रा यहां देखें चिक चिक चिडिया रवी छवी तिल गती हरी मिला जिला किताब गितार तकिया जिराफ सियार हिरन रवी शनीवार केशमेश साइकिल नारियल यहां अल्रड़ी हमने पढ़ा है यह की मात्रा तो अज हम इसका पढ़ने का अभ्यास करेंगे ठीक है आई आई चिलिया आई चहक चहक कर चिलिया आई मिठी मिठी खीर पकाई आई चिलिया चिलिया आई दिन निकल आया विमल ओट आलस मत कर बगिया जा डालिया भर कर फल ला रवी नारियल लाया किसान किरन किताब पड रवी गितार बजा पिकनिक पर चल बादल घिर आये रिमजिम रिमजिम पानी बरसा डाकिया आया रवी भागा रवी फिसल गया यहां हो गया रीडिंग का आज रूम इसने इसको पड़ा है तो आपको भी यहां पड़ा है अभी देखे इसके बाल आगे का यहां देखे उचित स्तान पर ए की मात्रा वह ए की मात्रा लगाए यह चोटी यह बड़ी यहाँ पर आपको क्या करना है इकी मात्रा लगाकर अक्षर लिखने है किरन किरन इस तरह आती है ठीक है एक लिखकर आपको बताती हूं देखिया किरन इसी तरह किसान सितार यह हो गई छोटी यह की मात्रा अभी यह जो है यहाँ पर यह है बड़ी यह की मात्रा डाली माफ कीजे डाली हाथी बड़ी यह की मात्रा हाँ माहानी मिहानी महमिहानी इसके बाद मलेश पर देखिया हाँ मालेश तकिया किश्मिश नमकीन मचली थीर इस तरहा का लिखना है आपको यह होने के बाद यहाँ पर आईए उचित शब्द चाट कर वाक्या पूरा करें उचित शब्द चाट करें निकि उसमें से कौन सा शब्द और करेक्ट है वो चाट कर इसमें लिखिए दादी ने खीर बनाए दादी ने खीर बनाए ठीक है दादी दीपक जला रही थी यहाँ पर छोटी यह दादी दीपक जला रही थी दीवाली का दिन्था दीवाली का दिन्था माताजी मिठाई लाई माता पपीता खा पपीता यहां से उचित उतर है ठीक है अभी आ की मात्रा और ई की मात्रा वह ई की मात्रा वाले सही शब्द का उपयोग करके वाक्य पूरा करें यहां देखिए आकाश पर बादल चा गए बादल ठीक है उतर है बादल उसी तरह ही दूसरा वाला देखिए डैश डाक लाया डाकिया डाक लाया ठीक है धैश का दिन था शनी वार का दिन था शनी वार का दिन था ठीक है इसके बाद है मदन बगिया जा मदन बगिया जा बगिया जा यह सीता चिडिया मत पकड चिडिया मत पकड ठीक है दादी पपीता खा पपीता खा यह हो गए अब आगे के जो है यह वाले जो है वो आपको खुद करके रखना है यहाँ पे देखें आट आट नौ दस ग्यारा बारा यह जो पांच है आपको करने है और यहाँ पे फलों के नाम लिखकर उस पे कलर भरने है ठीक है आज के लिए इतना आपको करके पूरा क्लास वर्क में रखना है ठीक है कर दो